नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comicslife में। शुरू करते हैं raj bharti की AGNIPUTRA SERIES का प्रथम उपन्यास MAYAJAAL पार्ट 11। मैंने इसके बाद सैकड़ों दौर देखे और हर दौर के इंसान को सुकून व शांति से दूर ही देखा। सब कुछ पाकर भी वह मन ही मन शांति नहीं पा सका। शहंशाह दो दिन बाद वापस आ गया और बायसा फिर अपनी मजबूरियों में बनकर रह गई। मैं एक आज़ाद इंसान जिसे कैदियों की ज़िंदगी एक आंख नहीं भाई थी, कैद कैसे रह सकता था? फिर इस कैद से निकलने के लिए मुझे किसी की इजाज़त की ज़रूरत भी नहीं थी, इसलिए मैंने बाहर निकलने का फैसला कर लिया। मेरे गुलामों ने मुझे देखा, मुझसे बाहर न जाने का अनुरोध किया, पर मैं उनकी प्रार्थना मानने को विवश तो था नहीं। मैं अपने कमरे से निकल आया, पूरे महल को घूम फिर कर देखा, किसमें साहस था जो मुझे रोकता। जिस तरफ भी मैं जाता, सिपाही भयभीत होकर रास्ता छोड़ देते। शहंशाह को भी मेरे बाहर आने की सूचना मिल गई थी और उस वक्त मैं महल के दरवाजे पर था जब शहंशाह अपने आदमियों की पूरी फौज के साथ करीब आ गया। आसमान के बेटे को प्रणाम, उसने झुकते हुए कहा, किधर का इरादा है? मैं अपने मूर्ख मेजबान की दुनिया को देखने जा रहा हूँ, जिसने मुझे मेहमान बनाकर भी एक कैदी की हैसियत दे दी है। मैंने कहा, मैं बहुत व्यस्त था। देवताओं के कृपा पात्र, आ मेरे साथ आ, मैं तुझे इस दुनिया की सैर कराऊंगा। वह बड़े आदर से बोला, नहीं, मैं आज़ादी से घूमना चाहता हूँ। मैं अकेला ही तुम्हारे शहर की सैर करूंगा, मैंने निर्णयात्मक लहजे में कहा। मजबूरी देखकर शहंशाह ने मेरे लिए तेज दौड़ने वाले जानवरों की एक गाड़ी तैयार करा दी। मैंने उस गाड़ी के कोचवान को भी साथ नहीं लिया। मैं गाड़ी चलाता हुआ सड़कों पर निकल आया। पूरे शहर के लोग मुझे देखने को उत्सुक थे। जरा सी देर में सभी कारोबार बंद हो गए। मेरे घोड़ों को आगे बढ़ने में काफ़ी कठिनाई हो रही थी। लोग सैकड़ों की संख्या में मुझे देखने उमड़े आ रहे थे। कई स्थानों पर मेरे ऊपर फूल भी बरसाए गए। मुझे खाने पीने का सामान व वस्तु भी भेंट किए गए। शाम तक मैंने आधा शहर देख डाला। अपनी योजना अभी मस्तिष्क में ही थी, इसलिए मैं अपने जहन में रूपरेखा तैयार करता जा रहा था और बहुत सी काम की बातें सोच चुका था। दिन ढले मैं वापस महल पहुंच गया। रात के खाने पर शहंशाह ने मुझसे भेंट की। उसने अपने साथ ही खाने का निमंत्रण दिया था और वास्तव में शहंशाह से मेरी यह पहली लंबी मुलाकात थी। खाने की मेज पर और भी कई सम्मानित नागरिक थे। सभी ने मेरा अभिवादन व आदर किया था, लेकिन मैं उनकी निगाहों में अपने लिए शंका के भाव देख रहा था। लंबी गर्दन वाला मक्कार शहंशाह मुझसे तरह तरह के प्रश्न करता रहा और मैं जवाब देता रहा। मूर्ख इंसान मुझसे मेरी वास्तविकता उगलवाना चाहता था।
पर उसकी मक्कारी मुझ पर कहाँ चल सकती थी। वह अपने मतलब की एक भी बात मुझसे मालूम नहीं कर सका था। उसके पदाधिकारियों ने भी कुछ सवाल किए और मैंने उन्हें भी जवाब दिए। फिर खाना खत्म हो गया और मैं आराम करने चला गया। दूसरी सुबह मैंने फिर शहर की सैर का प्रोग्राम बनाया। गाड़ी प्राप्त हो गई और मैं चल पड़ा। मेरी इच्छा थी कि अब मैं शीघ्र अपना काम पूरा कर दूं और यहाँ से चल दूं, ताकि जब पहाड़ वालों के साथ अरसाना में दाखिल होऊं तो मेरी हैसियत ही दूसरी हो। अरसाना वालों के उत्साह की वही अवस्था थी। लोग मुझे देखने को टूट पड़ रहे थे। वह मुझे देखते और चकित रह जाते, क्योंकि रंग रूप में मैं उनसे भिन्न था। और फिर उनमें से कईयों ने मुझे उस खूनी शैतान, लड़ाकों और शेरों का मुकाबला करते देखा था। कुछ ने सिर्फ वे कहानियां ही सुनी थी। लोगों की भीड़ के बीच से निकलने में मुझे कठिनाई हुई। मुझे किसी शांत क्षेत्र की तलाश थी, सो मैंने एक दिशा में गाड़ी दौड़ा दी। तेज रफ्तार घोड़े बहुत जल्द ही मुझे शहर से दूर ले आए। यह इलाका हरा भरा था। इसमें खेती की गई थी। इक्का दुक्का लोग मुझे खेतों में काम करते हुए मिले। वे लोग भूमि की वास्तविकता व उपयोगिता जान चुके थे। उसके सीने में छुपे खजानों से परिचित हो उन्हें निकालने को प्रयत्नशील थे। निसंदेह ये जहीन लोग मेरे लिए अनोखे थे। मैं इन्हें प्रगति के लिए परिश्रम करते देख इनकी इज्जत करने लगा था, लेकिन इनकी एक बात से मुझे नफरत होती थी कि वह पहाड़ वालों को भी अपने जैसा ही इंसान क्यों नहीं समझते। अगर वे उन्हें भी स्वयं में सम्मिलित कर प्रगति की राह पर बढ़ते तो अरसाना इस धरती का स्वर्ग बन जाता। लेकिन वहां की जनता से मालूम हुआ था वे इस दृष्टिकोण से सोचने के पक्ष में ही नहीं है, ना वह इसके लिए कभी तैयार होंगे। मैं घूमता रहा और फिर तेज धूप के कारण एक घने छायादार पेड़ के तले रुक गया। मैं तो ठीक था, लेकिन घोड़ों की अवस्था ठीक न थी। वह थके थके नजर आ रहे थे। मैं एक वृक्ष की छाया में आराम कर रहा था कि अचानक दूर से वैसी ही एक गाड़ी आती देखी जैसी मेरे प्रयोग में थी। मैं संभल गया और गौर से उस गाड़ी को देखने लगा। गाड़ी निकट आती गई। रंगीन लिबास व उसके आकार से मैंने अंदाजा लगाया कि वह कोई औरत ही है। मैं उसे पहचान भी गया। निसंदेह ही वह आकाशा थी। थोड़ी ही देर में आकाशा मेरे करीब पहुंच गई। उसने गाड़ी मेरे पास ही रोकी थी। उसका चेहरा धूप की तेजी से सुर्ख हुआ जा रहा था। शरीर पसीने से नहाया हुआ था। मैंने सहारा देकर उसे नीचे उतारा, लेकिन उसके चेहरे पर कोमलता व प्रसन्नता नहीं थी जो मैंने पहले देखी थी। मैं तुम्हें तलाश करती हुई यहाँ तक आई हूँ। बड़ी मुश्किल से ही मुझे महल से निकलने की इजाज़त मिली है।
मेरी समझ में नहीं आता कि शहंशाह ने तुम दोनों पर इस कदर पाबंदियां क्यों लगा दी हैं। तुम्हारी समझ में आएगा भी नहीं, क्योंकि तुम्हारा इस दुनिया से कोई संबंध नहीं है, उसने उदास लहजे में कहा। मैं उसे पेड़ की छाया में ले आया। मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बातें करनी है, उसके बाद मैं चली जाऊंगी, क्योंकि शहंशाह के कारिंदे मुझे शहर में तलाश कर रहे होंगे। मैं नहीं चाहती कि वह हमारी इस मुलाकात के बारे में जाने। क्या बात है आकाशा, तुम बहुत गंभीर व दुखी हो? कुछ नहीं, वह एक गहरी सांस लेते हुए बोली। मैं तुम्हें बायसा के बारे में बताऊं? शहंशाह को पता लग गया है कि वह तुम्हारे साथ थी। यह बात छुपी भी कैसे रह सकती थी? आखिर पहरेदार शहंशाह के वफादार हैं। और फिर इसका नतीजा क्या हुआ? बायसा को एक खास जगह नज़रबंद कर दिया गया है, इस तरह कि कोई उसके कैद किए जाने की सोच भी ना सके और वह उस सीमित क्षेत्र में एक कदम भी आगे ना बढ़ सके। ओह, मैंने गुस्से से कहा, वह मेरे कारण कैद हुई है, मैं उसे आज़ाद कराऊंगा। सुनो, बुद्धि से काम लो। बेशक तुम बहादुर हो, तुम उसे आज़ाद कराने की शक्ति रखते हो, लेकिन उसके मुर्दा जिस्म की आज़ादी से तुम्हें क्या मिलेगा? मैं समझा नहीं, मैंने परेशानी से कहा। शहंशाह इस बारे में बड़ा सख्त है। अगर तुमने उसे आज़ाद करने की कोशिश की तो वह उसे किसी भी सूरत में जिंदा तुम्हारे हाथ नहीं लगने देगा। उसकी जिंदगी चाहिए तो उसे कैद ही रहने दो। मुझे बताओ, मैं उसके लिए क्या करूं? फिलहाल खामोश रहो। मैं कोशिश कर रही हूँ कि किसी तरह उसे आज़ाद करा दूं। अगर अपनी कोशिश में सफल हो गई तो तुम दोनों को यहाँ से फरार होने का अवसर भी दिला दूंगी। तुम उसे लेकर यहाँ से निकल जाओ और पहाड़ों में शरण लो। वह तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। क्या तुम भी हमारे साथ नहीं चल सकती आकाशा? मैं जाकर क्या करूंगी? वह उदास लहजे में बोली। मैं उसे देखता रहा। फिर वह वापस पलटते हुए बोली, मुझे अब जाना चाहिए। एक बात और तुमसे कहनी है। वह यह है कि शहंशाह बड़ा मक्कार है। वह तुम्हें एक इंसान ही समझता है और वह ऐसे किसी इंसान को खुद में नहीं देख सकता जिसे वह अपने अधीन ना समझ सके और जिससे उसकी शहंशाही को खतरा हो। इसलिए उसके खास परामर्शदाता रोज सिर जोड़ बैठे तुम्हारे बारे में ही सोच रहे हैं। वह क्या करने की सोच रहे हैं इस बारे में मुझे कुछ नहीं पता, लेकिन बहरहाल वह तुम्हारे बारे में नेक इरादे नहीं रखते। तुम चिंता मत करो, वह मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे, मैंने कहा और अकासा गाड़ी की तरफ बढ़ गई। मैं उसे जाते हुए देखता रहा। उसके निगाहों से ओझल हो जाने के बाद मैंने एक गहरी सांस ली और मैं बायसा के बारे में सोचने लगा। बेचारी लड़की मेरे कारण कैद की पीड़ा सह रही थी। मैं उसके लिए क्या करूं?
फिर मेरी निगाहों में लंबी गर्दन वाला शहंशाह घूम गया और मेरे होठ खिंच गए। हम्म, तो बूढ़ा शहंशाह मेरे विरुद्ध षड्यंत्र रच रहा है, लेकिन वह मेरा बिगाड़ क्या सकेगा? हाँ बायसा, मुझे उस मासूम की जिंदगी बचाने के लिए ज़रूर कुछ करना होगा। वक्त बेकार करना ठीक न था, मुझे कुछ करना ही चाहिए। इस बीच मैं अरसाना की शक्ति का काफ़ी हद तक अंदाज़ा लगा चुका था। अरसाना निवासी मेहनती थे, बुद्धिमान भी। उन्होंने खूबसूरत व प्रभावशाली हथियार तैयार कर लिए थे। वे पहाड़ वालों की तरह सख्त नहीं थे। अवकाश व सुविधाओं ने उन्हें कष्टों से दूर रखा था। वह अकेले मुझसे ही भयभीत थे, तो फिर पहाड़ वालों की संख्या तो बहुत ज़्यादा थी। वह अपनी शक्ति व तादाद के सहारे अरसाना वालों पर काबू पा सकते थे। बहरहाल मैंने फैसला कर लिया कि बायसा की मांग मैं बूढ़े शहंशाह से करूंगा। अगर उसने बायसा को मेरे हवाले न किया तो मैं उसे कत्ल कर दूंगा और यहाँ से निकल जाऊंगा। अपने दिल में अटल निश्चय कर मैंने वापसी की तैयारी की और थोड़ी ही देर बाद मेरी गाड़ी महल की तरफ लौट रही थी। रास्ते में मेरे दर्शनार्थ खड़े लोगों की वही हालत थी। खैर, किसी न किसी तरह मैं महल में पहुंच गया। मेरे लिए तैनात गुलामों ने मेरा स्वागत किया। अपने कमरे में जाने से पहले मैंने एक गुलाम को रोक कर कहा, मैं शहंशाह से तुरंत मिलना चाहता हूँ, जाओ उसे मेरा पैगाम दे दो। वह गुलाम सिर झुकाकर चला गया। मैं अपने कमरे में आ शहंशाह के जवाब का इंतज़ार करने लगा। मैं काफ़ी बेचैन था। गुलाम काफ़ी देर बाद लौट कर आया। वह मेरे सामने हाथ बांधे झुका और बताया, शहंशाह ने अपने महल में ही बुलाया है, वह आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। मैं खड़ा हो गया और गुलामों के साथ खास महल की तरफ चल दिया। कई भव्य राहदारियों से गुजरकर मैं एक खूबसूरत कमरे के दरवाजे पर पहुंच गया। यहाँ मौजूद रक्षक मुझे देखकर झुके और कमरे का दरवाज़ा खोल दिया। मैं अंदर प्रवेश कर गया। कमरा बड़ी ही भव्यता से सजा था। शहंशाह एक मसनद पर बैठा मेरा प्रतीक्षक था। वह मुझे देखकर खड़ा हो गया। उसके चेहरे से अपनत्व व गर्मजोशी प्रकट हो रही थी। आओ आओ आसमान के बेटे, तुम्हारा आगमन हमारे लिए खुशी का कारण है। आओ, तुम्हारा सामीप्य प्राप्त कर हमें सिर गर्व से उठाने का अवसर मिला है। मेरे करीब बैठो और मुझे बताओ कि तुम्हारी सेवा में कोई लापरवाही तो नहीं हुई। मैं इस लंबी गर्दन वाले मक्कार बूढ़े को बड़े गौर से देखने लगा। उसने जिस अंदाज में मेरा स्वागत किया था, उसने मुझे विवश कर दिया था कि मैं उससे नमी से ही पेश आऊं। मैंने स्वयं को संभाला और मेरे होठों पर मुस्कुराहट फैल गई।
मैं तुझसे खुश हूँ शहंशाह, चाहे गलत सोचकर तूने मेरे क्रोध को भड़का दिया था, लेकिन मैंने तेरी वह भूल माफ़ कर दी है। मुझे यहाँ कोई कष्ट नहीं है, लेकिन मैं तुमसे कुछ खास बातें करना चाहता हूँ। मेरा सौभाग्य है आसमान के बेटे, इन बातों में भी मेरे लिए कुछ अच्छा ही होगी, क्योंकि तू देवताओं का दूत है, बूढ़े ने गर्दन हिलाते हुए कहा। मैं इस चापलूस की चिकनी चुपड़ी बातों पर गंभीरता से सोचने लगा। जरूर इस मक्कार के मस्तिष्क में कोई खास ख्याल आया है जिसने क्षणिक तौर पर उसकी फितरत बदल दी थी। मैं तुमसे पहाड़ वालों के बारे में बातचीत करना चाहता हूँ जो निर्दयता के शिकार हैं। मैं तुझसे उसके अधिकारों की बात करता हूँ कि तू उन्हें अरसाना की तरह ही एक शहर बसाने दे, जहाँ वह अरसाना की तरह तरक्की कर सकें और सुख सुविधाओं का जीवन बिता सकें। मैंने देखा प्रोफेसर कि बूढ़े का रंग एकदम बदल गया था। उसके चेहरे पर बला की खिन्नता नजर आने लगी। उसकी मक्कार आंखों में संदेह तैरने लगा। वह शंकित लहजे में बोला, तुझे उनके बारे में कैसे मालूम हुआ आसमान के बेटे? क्या तू उनसे मिला है? क्या तूने उनके साथ जिंदगी गुजारी है? तेरे शब्द ही तेरे सवाल का जवाब है शहंशाह। क्या तू दिल से मुझे आसमान वाला स्वीकार नहीं करता? क्या तूने मुझे देवताओं का भेजा नहीं जाना? क्या तुझे पता नहीं कि जो तेरे माहौल तेरी जुबान से अपरिचित था, अचानक सब कुछ जान गया? क्या तू नहीं जानता कि तेरे सारे हथियार मेरे सामने बेकार साबित हुए? इस तमाम बातों में ही अपने इस सवाल का जवाब तलाश कर। मेरा संबंध आसमानों से है, मुझे वहीं से ज्ञान मिलता है और मैं उसी ज्ञान की रोशनी में बात करता हूँ। मैंने भी उसी शुष्कता से कहा, तो क्या देवताओं की इच्छा है कि मैं उन काले गुलामों को बराबर का दर्जा दे दूं, उन्हें अपने पास बिठाऊं? वे जो हमारी खिदमत के लिए पैदा हुए हैं, उन्हें दोस्त बना लूं? यह कैसे मुमकिन है? वे तेरे जैसे इंसान हैं शहंशाह, उनमें और तुझमें कोई अंतर नहीं है। तू खुद को उनसे श्रेष्ठ क्यों समझता है? अगर तूने खुद उन्हें यह दर्जा ना दिया तो वे खुद एक दिन इसे प्राप्त कर लेंगे। वह दिन कभी नहीं आएगा आसमान के बेटे। मेरी तरफ से देवताओं को पैगाम दे देना, बूढ़े ने मक्कारी से कहा और मैं दांत पीसकर रह गया। उसे समझाना व्यर्थ था। ताकत के नशे में चूर इंसान को अक्ल नहीं आ सकती थी। खैर, उनकी बातों को छोड़, मुझे आज्ञा दो, मैं तुम्हारी क्या सेवा कर सकता हूँ? मैं तेरी आश्चर्यजनक बातों से खुश हूँ और तुझे वह सब दे देना चाहता हूँ जो तेरा हक है। उसने कहा तो मुझे बायसा याद आ गई।
मैं उसे समझने की कोशिश में असफल रहा था। मैं समझता था कि लंबी गर्दन वाला सिर्फ़ ताकत की ज़ुबान समझता है। मैंने कुछ सोचते हुए कहा, दूसरी बात यह है शहंशाह कि तू अपनी बेटी बायसा मुझे बख्श दे, मैं उसे अपने साथ रखना चाहता हूँ। मुझे मालूम था, मुझे मालूम था। बहरहाल खुश हो जा, वह तुझे दे दी गई, वह तेरे पास पहुँच जाएगी। मैं बस तेरी खुशी चाहता हूँ। मैं इतना व्यस्त था कि अब तक तेरी सेवा में कुछ भी नहीं कर सका, लेकिन कल का दिन अरसाना वालों के लिए अवकाश का दिन है। कल वे रंगीनियों में रहेंगे। ऐश तफरी व मनोरंजन का दिन है कल। मैंने तेरे सम्मान में कुछ विशेष आयोजनों का प्रबंध किया है। मेरे कारिंदे तेरे लिए मनोरंजन का प्रोग्राम करेंगे। मैं हैरान रह गया। बूढ़े मक्कार की यह बात मेरी समझ में नहीं आई थी। मुझे उससे ऐसी फराक दिली की आशा नहीं थी। उस बूढ़े ने क्या सोच रखा है? इसके जहन में क्या है? क्या वह मुझे मूर्ख बना रहा है? कई बातें मेरे दिमाग में थी, लेकिन मैं कोई भी निर्णय लेने में असमर्थ था। बायसा कहाँ है? उसे अभी मेरे पास भिजवा दो। अभी पहुँच जाएगी। उसकी तकदीर तेरी तकदीर से संलग्न कर दी गई है। कुछ और मांग आसमान के बेटे, मैं उसका इंतज़ार कर रहा हूँ, मैंने कहा और उठ खड़ा हुआ। बूढ़ा भी मेरे साथ ही खड़ा हो गया। उसने सम्मान में गर्दन झुकाई और फिर मेरे साथ ही बाहर निकल आया। अतिथि को सम्मान से अतिथि गृह में पहुँचा दो, उसने गुलामों से कहा और गुलाम मेरे साथ चल पड़े। मैं हैरान था। बूढ़े की यह चाल मेरी समझ में नहीं आ रही थी। उसने अचानक ही मेरे प्रति अपनी राय क्यों बदल दी थी? खैर, बायसा के आने न आने से उसके इरादों का आभास हो जाएगा, मैंने सोचा और थोड़ी देर बाद ही मैं अपने कमरे में था। अधिक देर नहीं हुई थी कि मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला और बायसा अंदर प्रविष्ट हुई। वह बहुत खुश थी। मैं उसे गौर से देखने लगा, वह बायसा ही है या कोई और? और अगर वह बायसा ही है तो फिर वह आकाशा की दी सूचना, लेकिन बहरहाल वह बायसा ही थी। वह बहुत खुश थी। उसने खुशी से चहकते हुए ही मुझे बताया, मुझे हमेशा के लिए तेरे सुपुर्द कर दिया गया है आसमान के बेटे, अब मैं तुम्हारी हूँ, हमेशा तुम्हारे पास रहूँगी। मगर यह सब कैसे हुआ बायसा? बूढ़े शहंशाह ने यह बात कैसे स्वीकार कर ली? मैं स्वयं हैरान हूँ आसमान के बेटे, लेकिन यह हकीकत है। शहंशाह के खास गुलाम मुझे कैद खाने से निकालकर यहाँ छोड़ गए हैं, बायसा ने बताया।
तो आकाशा की सूचना ठीक ही थी, तुम्हें कैद कर दिया गया था। हाँ, उन्होंने मुझे कैद कर दिया था। वे सब मुझे नफरत की निगाहों से देख रहे थे। शहंशाह ने मुझे नफरत भरे लहजे में कहा था कि मैं उसकी बेटी हूँ, तो क्या मुझे मलिका सरिता से भी ज़्यादा खौफनाक मौत देखनी पड़ेगी? लेकिन मुझसे ज़्यादा वह तुम्हारी तरफ से परेशान था। आसमान के बेटे, मैं नहीं जानती कि शहंशाह की राय मेरे प्रति एकाएक बदल क्यों गई। संभव है उसे अकल आ गई हो, संभव है उसने देवताओं की शक्ति को स्वीकार कर लिया हो। बहरहाल मुझे किसी बात की फिक्र नहीं, मैं तो खुश हूँ कि तुम सकुशल हो और मेरे पास हो। अगली सुबह हम उठे, गुलाम हमारे लिए नाश्ता ले आए। हम दोनों ने मिलकर स्वादिष्ट नाश्ते का आनंद उठाया। एक पहर ऊंचा हो गया तो एक गुलाम ने मुझे शहंशाह का पैगाम दिया। शहंशाह मुझसे मिलना चाहता था। वक्ती तौर पर मैं बूढ़े मक्कार शहंशाह से खुश था, जिसने स्वार्थ व साजिश के कारण ही सही मुझे फिलहाल खुश रखने का यत्न किया था। उसने बायसा को अविलंब मेरे सुपुर्द कर दिया था, इसलिए संदेश मिलते ही मैंने बायसा से विदा ली और उससे मिलने चल दिया। लंबी गर्दन और मक्कार चेहरे वाला बूढ़ा एक खूबसूरत मसनद पर विराजमान था। उसके कदमों में उसके तीन वृद्ध परामर्शदाता बैठे हुए थे। उन सबने उठकर सिर झुकाकर मेरा अभिवादन किया और बैठने की प्रार्थना की। मैं बैठ गया। तीनों बूढ़े बड़े गौर से ही मेरे शरीर का निरीक्षण कर रहे थे। तभी शहंशाह बोला, आसमान के बेटे, निसंदेह ही तेरी आमद बड़े आश्चर्यजनक ढंग से हुई है। बेशक हमारे दिमागों ने तुझे कबूल नहीं किया है, लेकिन यह सच है कि हम तेरी शक्ति का लोहा मान गए हैं। तू साधारण इंसान नहीं है, तेरी शक्ति असीम है। तूने हमारी नफरत के बदले हमें दोस्ती बख्शी। इससे साबित हो गया कि तू रहम का देवता है। आसमान के बेटे, हम तुझसे एक प्रार्थना करना चाहते हैं। अगर तुम अपनी दया से हमें मालामाल कर दो तो हम एक बड़ी मुश्किल से निकल सकते हैं। हमें तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। कल तूने पहाड़ वालों से सुलह की राय दी थी, पर गौर कर ए देवताओं के कृपा पात्र कि यह कैसे संभव हो सकता है कि वह हमारे बराबर हो सके। वे जो रंग में गहरे और अक्ल में हमसे पीछे हैं, हम उन्हें गुलाम बनाकर शरण तो दे सकते हैं, अपने कंधों से कंधा मिलाकर खड़ा नहीं कर सकते। यह कभी नहीं हो सकता, होगा भी नहीं। बागी पहाड़ों में छुपे हैं, वह शक्ति एकत्रित कर रहे हैं, लेकिन वे चाहे कितने ही शक्तिशाली क्यों न हो जाए, हम उन्हें सफल नहीं होने देंगे। और जब से हमने तेरे बारे में सोचा है, हमारी आशाओं के दीपों को एक नई रोशनी ही मिल गई है।
तू ही है जो उन बागियों का सिर कुचल सकता है। कौन है जो तुम्हारा मुकाबला कर सके? हम चाहते हैं कि तू फौज की एक टुकड़ी लेकर जाए और बागियों को मिट्टी में मिला दे, लेकिन यह सब तेरी मर्जी पर है। अगर तुझे यह पसंद नहीं तो हम तुझे मजबूर नहीं करेंगे। बूढ़े मक्कार ने अपना लंबा भाषण समाप्त किया। उसकी मांग मेरे लिए मूर्खतापूर्ण ही थी, पर मेरे जहन से एक उलझन दूर हो गई थी। अब तक मैं बूढ़े की मेहरबानियों का मकसद नहीं समझ पाया। यह नहीं जान सका था कि बायसा मुझे क्यों दे दी गई, पर अब इस बात के बाद उसका स्वार्थ प्रकट हो गया था। मैं जान गया था कि बूढ़ा चाहता क्या है। वह मेरी शक्ति को पहाड़ के विरुद्ध प्रयोग करना चाहता था। जरूर उसके सलाहकारों ने यह मशवरा दिया होगा और इसी मशवरे के तहत उसने बायसा को मेरे सुपुर्द कर मुझे खुश करना ज़रूरी समझा। मैं जो पहाड़ों में उनकी एकमात्र उम्मीद था, मैं जिसे अरसाना वालों से नफरत थी, भला इस मक्कार बूढ़े की बात में कैसे मान सकता था। लेकिन चालाकी का जवाब चालाकी से देने में तो कोई बुराई न थी। सो मैंने जहानत से काम लेते हुए कहा, हालांकि मैं उन लोगों से भली भांति परिचित नहीं हूँ, मेरी निगाह में हर इंसान बराबर है, लेकिन तूने मुझ पर एहसान किया है, आखिरी वक्त ही सही, पर फिर भी मुझे सोचने का मौका दे शहंशाह। मुझे कोई ऐतराज नहीं, खूब सोचकर फैसला करो, बूढ़े ने कहा, और उसकी इस विशाल हृदयता पर भी मैं सोचे बिना न रह सका। लेकिन इस वास्तविकता को भी मानने से मुझे इनकार नहीं है प्रोफेसर, कि उस चालाक बूढ़े ने पूर्ण इत्मीनान के साथ मुझे बेवकूफ़ बना दिया था। अगर मेरी अदृश्य व रहस्यमय शक्तियां मुझे सहारा न देती तो वह अपने उद्देश्य में सफल भी हो गया होता। उसकी सफलता में कोई संदेह न रहा था। उसने मक्कारी से ही अपनी वास्तविक योजना की तरफ से मेरा ध्यान हटा दिया था। मैं वहां से खुश खुशी लौटा। मैंने उससे सोचने की मोहलत मांग ली थी और इस मोहलत के दौरान मैं बूढ़े की तरफ से पहाड़ वालों के विरुद्ध लड़ने के बारे में नहीं सोचना चाहता था, बल्कि मुझे सोचना यह था कि अब बायसा को यहाँ से किस तरह निकाल ले जाना आसान होगा। मेरा यहाँ का काम पूरा हो गया था। बायसा भी मुझे मिल गई थी, इसलिए अब यहाँ रहना व्यर्थ ही था। बायसा मुझे देखकर खुश हो गई। उसने बूढ़े शहंशाह के बुलाने का मकसद पूछा और मैंने उसे विस्तार से ही वह सब भी बता दिया। बायसा के विचार भी मेरे जैसे ही थे। उसने भी यही फैसला किया कि एकाएक की जाने वाली मेहरबानियों के पीछे यही उद्देश्य था और इस बारे में उसने अपनी कोई राय मुझ पर थोपने की कोशिश नहीं की। उसने मुझ पर ही छोड़ दिया कि मैं जैसा उचित समझूं फैसला करूं।
दोपहर ढल गई तो महल के गुलाम व दूसरे प्राणी रंगारंग लिबास पहन टोलियों की शक्ल में कहीं जाने लगे। बाईसा ने मुझे भी तैयार होने को कहा। हमें कहाँ जाना है? मैंने पूछा। आबादी से दूर, पहाड़ों में। हम हर साल यह जश्न मनाते हैं। एक खास जश्न होता है जिसमें बहादुर आकाश में उड़ते हैं और यह हमारे राष्ट्रीय खेल का महत्व रखता है। आज इस जश्न में तुम्हारा नागरिक अभिनंदन भी होगा। आकाश में कैसे उड़ते हैं? पूछा मैंने। देखोगे तो हैरान रह जाओगे। यह सब बुद्धि के खेल हैं, बायसा ने कहा और मैं तैयार हो गया। बायसा ने मेरे लिए एक रंगीन लिबास तैयार कराया था जिसमें चीते की खाल और रंगीन कपड़े का प्रयोग किया गया था। फिर एक गाड़ी जिसमें चार शक्तिशाली घोड़े जुटे थे, हम दोनों को लेकर चल पड़ी। घोड़े बिजली की रफ्तार से दौड़ रहे थे। हमें एक लंबा सफर तय करना था। अंततः इस सफर का अंत दूर दूर तक फैले हुए भूरे भूरे व काले पहाड़ों पर हुआ। दूर एक विशाल मैदान एक पहाड़ के गिर्द घूम जाता था और इस नुकीले पहाड़ के दहाने से धुआं निकल रहा था। मैं आग उगलने वाले इस खौफनाक पहाड़ से भली भांति परिचित था। इसे ज्वालामुखी कहते हैं। मैं गलत तो नहीं कह रहा प्रोफेसर? उसने पूछा और खामोश हो गया। लेकिन किसी की तरफ से कोई जवाब नहीं मिला। प्रोफेसर, बाला और कविता तो उस विशाल मैदान में मौजूद थे जहां यह जश्न मनाया जाना था। लंबी गर्दन वाला मक्कार शहंशाह उनके सामने था और वे प्राचीन युग के उन रहस्यमय लोगों को अपनी आंखों से देख रहे थे। उन सबको अपनी कहानी के जादू में बंधे पाकर वह मुस्कुराया और उसने अपनी दास्तान फिर शुरू कर दी। हमारी गाड़ी एक विशेष हिस्से में पहुंच गई जो विशेष लोगों के लिए सुरक्षित था। गुलामों ने घोड़ों की लगामें थाम ली और हम नीचे उतर आए। कुछ ही फासले पर बूढ़ा शहंशाह अपनी दस बारह बीवियों के बीच मौजूद था। उसके पीछे उसका सेनापति भी था। इन्हीं औरतों में मैंने आकाशा को भी देखा। फिर हमें शहंशाह की आवाज़ सुनाई थी, आओ आसमान के बेटे, इस जश्न में तुम्हारी उपस्थिति हमारे लिए सम्मान की बात है। और वह स्वयं हमारे स्वागत के लिए आगे बढ़ाया। फिर वह हमें लिए हुए आगे बढ़ गया। एक भाग शाही परिवार के लिए सुरक्षित था। बूढ़े शहंशाह ने मुझे अपने बराबर जगह दी और मेरे बैठने के बाद खेल में भाग लेने वालों की करतब शुरू हो गए।
यह जश्न बहशियाना व बर्बरतापूर्ण था। मुकाबला करने वालों को प्रतिद्वंदी को कत्ल करने की इजाज़त थी। जब कोई विजयी अपने प्रतिद्वंदी को काबू कर लेता तो बड़े गर्व से जनता की तरफ देखता और देखने वाले आवेश में चीख चीख कर मांग करते कि वह उसे कत्ल कर दे। तब विजयी अपना हथियार उस पराजित व्यक्ति के सीने में उतार देता। लंबी गर्दन वाला शहंशाह इन रक्त रंजित कारनामों से बहुत खुश था। लड़ाके जल्दी जल्दी मैदान में आ रहे थे। मौत का बाजार गर्म था और मैं इस खूनी खेल के बारे में सोच रहा था। बायसा इस वक्त मेरे पास मौजूद नहीं थी। वह दूसरी औरतों में शामिल हो गई थी। कई घंटों तक ये खूनी मुकाबले चलते रहे, फिर खत्म हो गए। जीतने वालों को मेरे हाथों से इनाम दिलवाए गए। एक विशाल जन समूह मुझे देख रहा था। मेरा ख्याल था कि मुझे भी किसी से लड़ने का निमंत्रण दिया जाएगा, लेकिन शायद मेरे मुकाबले के लिए कोई तैयार ही नहीं हुआ होगा। इसके बाद मैंने एक विचित्र दृश्य देखा। जानवरों के खाल से बनाई एक वर्गाकार चीज मैदान में लाई गई, जिसमें बड़े विचित्र ढंग से लकड़ी का प्रयोग किया गया था। इसमें तस्मे भी लगे हुए थे। इनके साथ ही दो सफेद रंग के बलिष्ठ घोड़े भी आए, जिन पर मोटी रस्सी लदी हुई थी। तब शहंशाह मेरी तरफ झुका और बोला, यह हमारा राष्ट्रीय खेल है, मेरा आविष्कार किया हुआ है, तुम जरूर इसे देखकर सराहोगे। मैंने इंसान के आकाश में उड़ने की बात की थी, तुम इसे अब व्यवहारिक रूप में देखोगे। इस खेल का आरंभ मैं करूंगा। शहंशाह उठ गया। उसने अपनी बीवियों के झुरमुट की तरफ देखा। सब उसकी तरफ देख रही थी। तब उसने आवाज दी, लासी आओ, आज इस खेल में तुम भी मेरे साथ सम्मिलित होगी। एक नौजवान औरत मुस्कुराती हुई आगे बढ़ाई। शहंशाह के आगे बढ़ते ही हजूम से शोर उठने लगा। वे शहंशाह और मलिका लासी के नाम के नारे लगा रहे थे। मैं अभी तक इस खेल को नहीं समझ पाया था, इसलिए बड़ी दिलचस्पी से देख रहा था कि वह क्या करना चाहते हैं। शहंशाह चमड़े की उस वर्गाकार शय के करीब पहुंच गया। इसमें घोड़े पर डाली जाने वाली रकाब की तरफ चार छल्ले लटक रहे थे। शहंशाह ने हजूम की तरफ और फिर मेरी तरफ हाथ लहराया और फिर रकाब में पैर डाल दिए। उसकी मलिका ने भी ऐसा ही किया था। फिर एक बहुत लंबी रस्सी घोड़ों की पीठ पर बंधी चखी से खोलकर उस वर्गाकार शय से बांध दी गई। शहंशाह और मलिका ने यह रस्सी पकड़ ली।
तब दो साइस घोड़ों पर सवार हो गए और उसके साथ ही बड़े खौफनाक अंदाज में ढोल बजने लगे। बात अब कुछ कुछ मेरी समझ में आती जा रही थी, लेकिन इतने हैरत अंगेज खेल की तो मैं कल्पना भी नहीं कर सकता था। फिर आखिरी बार ढोल जोर से बजे और इसके साथ ही एक आवाज़ आई और घोड़ों पर बैठे साइसों ने घोड़ों को ऐर लगा दी। घोड़े विद्युत गति से दौड़ने लगे और वह चौकोर चीज जमीन से ऊपर उठने लगी, ऊंची और ऊंची और ऊंची। शहंशाह और मलिका भी उसके साथ ही चिपके हुए थे। घोड़ों की पीठ पर बंधी चखी धीरे धीरे खुलने लगी, जिसके कारण रस्सी लंबी होती जा रही थी और मलिका व शहंशाह ऊंचे उठते जा रहे थे। मैं आश्चर्य से ही मुंह फाड़े इस अजीब खेल को देख रहा था। निसंदेह ही मुझे इंसान की यह उड़ान बहुत पसंद आई। कैसा अनोखा, कैसा दिलचस्प खेल था। घोड़े मैदान के अंतिम छोर तक पहुंच गए थे और फिर वे पहाड़ों के दूसरी तरफ घूम गए, लेकिन शहंशाह और मलिका पूर्वता ही आकाश में उड़ रहे थे। वे धुआं उगलने वाले पहाड़ों से भी ऊंचे थे और कई बार उसके दहाने के ऊपर से भी गुजरे। घोड़े दौड़ते हुए दूसरी तरफ निकल आए। अब वे वापस आ रहे थे और शहंशाह की उड़ान जारी थी। मुझे यह खेल बहुत पसंद आया। जो भी था, शहंशाह बहरहाल बहादुर था, वरना जमीन से इतनी ऊंचाइयों पर उड़ना बड़ा खतरनाक काम था। घोड़े काफी देर तक दौड़ते रहे। शहंशाह जब जनता के ऊपर से गुजरा तो लोग उसे देखकर जोशीले नारे लगाने लगते, तालियां बजाते और बहुत खुश होते। शहंशाह भी रस्सी एक हाथ से पकड़ उनकी तरफ हाथ लहराता। घोड़ों ने मैदान के लगभग एक दर्जन चक्कर लगाए और फिर उनकी रफ्तार सुस्त पड़ने लगी। मलिका और शहंशाह एक खास अंदाज में नीचे उतर रहे थे। फिर वे जमीन पर आ गए। शोरगुल में कानों में पड़ी आवाज़ समझ नहीं आ रही थी। फिर वे धीरे धीरे अपनी जगह वापस पहुंच गए। तब शहंशाह ने मेरे करीब पहुंचकर कहा, क्या तुम्हें खेल पसंद आया आसमान के बेटे? बहुत। मैंने ऐसे खेल की कल्पना भी नहीं की थी। यह मेरा आविष्कार है और इसमें कोई खास बात भी नहीं है। बस रस्सी थामे खड़े रहो, बाकी काम घोड़ों और साइसों का है। देखो, अभी दूसरे लोग भी इसका प्रदर्शन करेंगे। वह फिर मेरे निकट ही बैठ गया। मैदान में दो नए घोड़े और कुछ लोग आ गए थे। इन लोगों ने भी खास तौर से इस खेल का अभ्यास किया था। एक के बाद दूसरा आदमी आता गया। मुझे यह खेल बड़ा दिलचस्प व रोमांचकारी लगा। फिर खेल था भी बड़ा आसान। मैं बड़ी तन्मयता से इस खेल को देख रहा था कि शहंशाह मेरी तरफ झुका और बोला, अगर तुम इस खेल का प्रदर्शन करना चाहो तो अरसाना की जनता तुम्हारी और भी इज़्ज़त करेगी। मेरी इच्छा है कि तुम बायसा को साथ लेकर आसमान की सैर करो। मैं तैयार हूँ, मैंने कहा। तो शहंशाह बहुत खुश हुआ। उसने ऐलान कर दिया कि आसमान का बेटा आकाश में उड़ान भरेगा और बायसा उसके साथ होगी। मेरे लिए विशेष प्रबंध किए जाने लगे। बायसा भी खुशी से मेरे नज़दीक आ गई थी। मुझे भी यह खेल बहुत पसंद है। फिर जब हम साथ होंगे तो किस बात का डर? उसने कहा। फिर तालियों और नारों के शोर में मैं बायसा के साथ मैदान में आ गया। इस बीच मैं उड़ान की तकनीक समझ ही गया था, इसलिए मैं इत्मीनान से उस खाल की बनी पतंग में खड़ा हो गया। बायसा भी मेरे साथ थी। उसका चेहरा खुशी से दमक रहा था कि जनता के सामने भी यह बात अब खुलकर आ गई थी कि वह आसमान के बेटे की चहेती है। ताज़ा दम और बलिष्ठ घोड़ों पर साइस सवार हो गए। ढोल चीखे और हम आकाश में उठने लगे। मेरा दिल खुशी से धड़क रहा था। ऊंचाई अधिक से अधिक होती जा रही थी। नीचे मौजूद लोग नन्हे नन्हे खिलौनों की मानिंद नज़र आ रहे थे। दूर से अरसाना की इमारतें भी साफ़ दिखाई दे रही थी। बायसा पहले कुछ भयभीत हुई, लेकिन फिर वह भी इस अनूठी उड़ान का आनंद उठाने लगी। घोड़े मैदान के अंतिम छोर पर पहुँच रहे थे। हम धुआँ उगलने वाले पहाड़ों की तरफ़ बढ़ रहे थे और फिर हम उसके ऊपर से गुजरे। बायसा एक बार फिर भयभीत हो उठी, लेकिन मैंने चीख कर उसे तसल्ली दी। घोड़े पहाड़ घूमकर निकल आए। लोग खुशी से तालियाँ बजा रहे थे, चीख रहे थे, मेरी तरफ़ देखकर हाथ लहरा रहे थे। घोड़ों ने फिर मैदान का चक्कर लगाया। हम काफ़ी ऊंचाई पर पहुँच चुके थे। मेरी निगाह उस जगह थी जहाँ शहंशाह और उसके सलाहकार खड़े थे। अचानक शहंशाह ने हाथ उठाया। उसके हाथ में एक लाल रंग का कपड़ा था। वह ज़ोर ज़ोर से उस कपड़े को हिला रहा था। अब हम फिर उस खौफनाक ज्वालामुखी के दहाने पर पहुँचने को थे। तब शहंशाह ने सुर्ख कपड़ा नीचे गिरा दिया और उसके साथ ही घोड़े दौड़ाने वाले साइसों ने वे रस्सियाँ काट दी, जो घोड़ों की पीठ से बंधी चरखी से संलग्न थी। उस समय हम ज्वालामुखी के दहकते दहाने के ठीक ऊपर थे। रस्सियाँ कटते ही हमारी पतंग की उड़ान खत्म हो गई और हम किसी पत्थर की तरह नीचे गिरने लगे। बायसा के मुँह से एक भयानक चीख निकली। सुर्ख आग का मुहाना तेज़ी से करीब आ रहा था। हमारे लिबास आग की तपिश से भड़क उठे। मैं भी इस भयावह स्थिति से मानसिक रूप से बल हो गया। मेरे तो भ्रम में भी नहीं था कि ऐसा कोई हादसा भी हो सकता है। मैं बायसा और खुद को उस दहकते दहाने को दिशा से हटाने की कोशिश न कर सका और हमारी पतंग गैस और आग के घेरे में प्रवेश कर गई।
बायसा ने फिर चीखने की कोशिश की, लेकिन वह चीख बाज के शिकंजे में फंसी किसी नन्ही सी चिड़िया की सी ही थी। बायसा की आवाज़ मेरे कानों में गूंज उठी, लेकिन चारों तरफ आग की सुर्ख दीवारें थी और अब खौलते हुए सुर्ख पत्थर हमारे पैरों से सिर्फ कुछ फुट के फासले पर ही थे। मेरी आंखों के सामने गैस का एक गुब्बार सा उठा। बायसा भक से जल गई। सिर्फ एक शोला सा लपका था जिसमें जलने वाले मांस की सड़ांस भी शामिल थी और बायसा का अस्तित्व समाप्त हो गया। लेकिन मेरे शरीर को एक आनंदप्रद सी हरारत मिल रही थी। मैं इन पिघलते हुए पत्थरों में हाथ पांव मार रहा था। मुझे उनकी गर्मी बड़ी अच्छी लग रही थी। हाँ, यह आग थी, मेरी जिंदगी, मेरा जीवन, और जितनी हरारत इस आग में थी इससे पहले मुझे नहीं मिली थी। मेरा आग्नेय हुस्न और भी निखर आया। मेरे शरीर ने जैसे अपने लिए खुराक प्राप्त कर ली थी। मैं अपने आप को इतना सशक्त महसूस करने लगा जितना पहले कभी भी न था। बायसा की मौत का एहसास क्षणों में ही दम तोड़ गया था। मैं उनमें से न था। वे सब तो मेरे सामने तुच्छ थे, हीन थे। फिर मुझे क्यों उसकी मौत का दुख होता? मैं आग में स्नान करता रहा, कुंदन बनता रहा और फिर जब मेरा दिल भर गया तो मैं आग की दीवारों में उभरे हुए पत्थर पकड़कर ऊपर चढ़ने लगा। मेरे लिए यह कोई कठिन काम नहीं था। एक अनूठी व भरपूर शक्ति का एहसास हो रहा था मुझमें और देखते ही देखते मैं इस ज्वालामुखी के दहाने पर पहुंच गया। शाम काफी हद तक झुकाई थी। धुंधलका छाने लगा था। न जाने कितनी देर तक मैंने यह अग्नि स्नान किया था। बहरहाल मैं मुहाने के किनारे पकड़कर बाहर निकल आया और फिर उसी तरह रेंगता हुआ एक चट्टान पर पहुंच गया। मैंने गर्दन उठाई। जश्न खत्म हो गया था। लोग वापस जा रहे थे। बहुत भीड़ नजर आ रही थी। मैंने एक गहरी सांस ली। दिमाग रोशन था। विचार तेजी से आ रहे थे। मुझे लगा हम दोनों का धधकते पहाड़ में गिरना महज एक हादसा नहीं था। यह सब कुछ शहंशाह के इशारे पर हुआ था। हाँ, लंबी गर्दन वाले मक्कार ने बड़े इत्मीनान से ही मुझे मूर्ख बनाया था। यह योजना उसने पहले ही बना ली थी और सब कुछ एक योजनाबद्ध ढंग से सफल भी हुआ था। जरूर ऐसा ही था, पर ऐसे में वह सिर्फ अपनी बेटी की जान ले सका था। मुझे तो नई जिंदगी मिल गई थी। मेरे अस्तित्व के लिए तो उसने शक्ति प्रदान कर दी थी। मैदान खाली हो चुके थे। अरसाना वाले अपनी समझ में मुझे समाप्त कर वापस चले गए थे और मैं उनकी मूर्खता पर खड़ा मुस्कुरा रहा था। फिर मुझे बायसा का ख्याल आया और उसके अंत पर थोड़ा दुख भी हुआ।
निर्दयी बाप ने बेटी से भी प्रतिशोध लेने में बड़ी बर्बरता का परिचय दिया था, लेकिन रहा तो वह असफल ही। अब मैं उससे एक और मुलाकात करना चाहता था। जब रात हो गई तो मैं ऊंची पहाड़ियों से नीचे उतरने लगा। मेरी आंखों की रोशनी तेज थी और मैं अंधेरे में भी भली भांति देख सकता था। थोड़ी देर बाद मैं बड़ी बड़ी चट्टानों व खाइयों को फलांगता नीचे पहुंच गया। अब मैं तेजी से मैदान में दौड़ रहा था। मेरी रफ्तार तेज रफ्तार घोड़े से किसी तरह कम नहीं थी। मैंने बहुत जल्द मैदान पार कर लिया और शहर की तरफ दौड़ने लगा। बहुत ज़्यादा रात नहीं बीती थी कि मैं अरसाना में प्रविष्ट हो गया। यह ऐसा वक्त था जब अरसाना वाले घरों में सिमट आराम करने को लेट जाते थे, लेकिन आज पूरा शहर जाग रहा था। वह अपने इस राष्ट्रीय उत्सव के इस विचित्र अंत पर चकित थे। वह हैरान थे कि आखिर उनके शहंशाह ने आसमान के बेटे को खत्म क्यों कर दिया। वह तो अरसाना के लिए देवताओं का आशीर्वाद लेकर आया था। लोग जगह जगह भीड़ लगाए इसी बहस में लगे थे। मैंने कुछ लोगों की बातचीत सुनी, फिर उनसे बचता बचाता महल की तरफ चल पड़ा। मेरे मस्तिष्क में एक योजना तैयार थी। महल में मैं काफ़ी दिन बिता चुका था, इसलिए मैं उसके चप्पे चप्पे से परिचित था। मैं जानता था कि वहां से महल में प्रविष्ट होने में पहरेदारों की निगाह से सुरक्षित रहा जा सकता है, इसलिए मैं महल में उसी दिशा से दाखिल हुआ। महल रोशनी से जगमगा रहा था। अभी वहां रात नहीं हुई थी और फिर यह तो जश्न की रात थी। शहंशाह ने एक महान कार्य में सफलता पाई थी। मैं विभिन्न हिस्सों से गुजरता, पहरेदारों की निगाह से बचता उस बड़े हॉल में पहुंच गया जहां शहंशाह अपने सलाहकारों के साथ विद्यमान था। इस वक्त भी हाल खचाखच भरा हुआ था। शहंशाह ने वयोवृद्ध सलाहकारों को विवरण बताने के लिए आमंत्रित किया था। वह एक तख्त पर बैठा हुआ था। उसके सलाहकार उसके दाएं बाएं मौजूद थे और बड़े खुश नजर आ रहे थे। मैंने छुपने के लिए एक उपयुक्त जगह तलाश कर ली। यहाँ से मैं उनकी आवाज़ें सुन सकता था। शहंशाह कह रहा था, उसने मेरे सामने पहाड़ वालों की हैसियत कबूल करने का प्रस्ताव रखा था। मेरे पास कोई सबूत नहीं था कि मैं उसे पहाड़ वालों का जासूस साबित कर सकूं, लेकिन यह है हकीकत थी। खैर, उसकी शक्ति बेमिसाल थी और हम उस शक्ति का भेद जानने में आज तक असफल हैं।
आप सबने देखा, भूखे खूंखार शेर उसे हलाक नहीं कर सके। लड़ाकों की तलवारें उसके लिए नकारा साबित हुई। तब मैंने अपने सलाहकारों से मिलकर यह प्रोग्राम बनाया। मुझे पता लगा कि मेरी बेटी बायसा उसके प्रेम में दीवानी है। मैंने फैसला किया कि बायसा को भी वही सजा दूंगा जो सरिता को दी गई थी। लेकिन फिर मैंने एक तीर से दो शिकार किए। आपने देखा, बायसा भी उसके साथ ही खत्म हो गई। हाँ, मुझे अपनी इस योजना को क्रियान्वित करने के लिए बड़ी चालाकी से काम लेना पड़ा। मैंने उससे ऐसे बातचीत की कि जैसे मैं उसे पहाड़ वालों के विरुद्ध इस्तेमाल करना चाहता हूँ। वह मेरी नीयत की तरफ से निश्चित हो गया, लेकिन गुप्त रूप से मैंने वार्षिक उत्सव के खेलों में उसकी मौत का खेल खेलने का फैसला भी कर लिया था। यूं मेरे इस खेल का महत्व और भी बढ़ जाता है। क्या आप इससे इनकार करते हैं? अरसाना का शहंशाह बहुत तीव्र बुद्धि रखता है और वही शहंशाह बनने के योग्य भी है। उसके सामने मौजूद लोगों ने एक आवाज में कहा तो मेरे होठ फिंच गए। फिर भी यह तो मैं पहले ही मान चुका हूं प्रोफेसर कि उसने एक कामयाब चाल चली थी और अगर मैं असाधारण शक्तियों का मालिक न होता तो वह अपनी चाल में सफल हो ही गया था। खैर, अभी केवल मैं ही जानता था कि शहंशाह अपनी चाल में सफल होकर भी असफल रहा है। बहुत जल्द ही दूसरे लोग भी जान जाएंगे, मैंने सोचा, और फिर मैंने वह जगह छोड़ दी।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
DHANYAWAD।